Hello friends, this is Nitish Gupta, diploma trends YouTube channel में आपका स्वागत करता है। आज का हमारा न्यू टॉपिक है hydraulic system. तो हम जानेंगे hydraulic system क्या है। Hydraulic system वह परिपथ है जिसमें बल तथा शक्ति का ट्रांसफ़र तरल के माध्यम से होता है। Hydraulic system दो प्रकार का होता है, पहला है हाइड्रोस्टैटिक सिस्टम और दूसरा है हाइड्रोकाइनेटिक सिस्टम। तो हमारा अब जानेंगे कि हाइड्रोस्टैटिक सिस्टम क्या है। हाइड्रोस्टैटिक सिस्टम वह सिस्टम है जिसमें द्रवित तरल का प्राथमिक कार्य बल व शक्ति का स्थानांतरण दाब के माध्यम से करना होता है। एक hydraulic system में दो बुनियादी तत्व होते हैं। प्रथम बुनियादी तत्व हैं एक पंपिंग यूनिट जो मैकेनिकल वर्क को हाइड्रोलिक एनर्जी में परिवर्तित करता है, और सेकंड है हाइड्रोलिक मैटर जो रेसिप्रोकेटिंग या रोटेटरी प्रकार की होती है, हाइड्रोलिक एनर्जी को मैकेनिकल वर्क में बदलता है। और नेक्स्ट है हाइड्रोकाइनेटिक सिस्टम क्या है। हाइड्रोकाइनेटिक सिस्टम का उद्देश्य शक्ति का ट्रांसफ़र करना वह कार्यकारी माध्यम के वेग में प्रवाह के परिवर्तन के कारण प्राथमिक आवश्यक प्रवाह प्राप्त करना है। और सबसे इम्पोर्टेंट है हमारा कि hydraulics होता क्या है, मीन्स द्रव शक्ति विज्ञान क्या है। द्रव शक्ति विज्ञान अर्थात hydraulics में हाइड्रा का अर्थ पानी है, अतः hydraulics शब्द दो ग्रीक शब्दों को मिलाकर बना है जिनके अर्थ पानी और पाइप हैं। अतः अब इस विषय के अंतर्गत हम पानी के साथ साथ पाइप में उनके प्रवाह का भी अध्ययन करेंगे। हाइड्रोलिक सब्जेक्ट को सरलता से समझने के लिए इसे तीन भागों में बांटा गया है। पहला है द्रव स्थैतिकी मीन्स हाइड्रोस्टैटिक, और सेकंड है द्रव शुद्ध गतिकी मीन्स हाइड्रोकाइनेटिक, और तीसरा है द्रव गतिकी मीन्स हाइड्रोडायनेमिक। अब हम इस तीनों के बारे में अलग अलग अध्ययन करेंगे। तो फर्स्ट है हाइड्रोस्टैटिक क्या है। विज्ञान की वह शाखा जिसमें द्रवों की विरामावस्था का अध्ययन किया जाता है हाइड्रोस्टैटिक कहलाता है। और सेकंड है हाइड्रोकाइनेटिक्स क्या है। तो विज्ञान की वह शाखा जिसमें द्रवों की गति का अवस्था का अध्ययन किया जाता है, परंतु जिस बल के कारण गति होती है उसका अध्ययन नहीं किया जाता है, हाइड्रोकाइनेटिक्स कहलाते हैं। और तीसरा पॉइंट है हाइड्रोडायनेमिक्स क्या है। तो विज्ञान की वह शाखा जिसमें द्रव की गति की अवस्था के साथ साथ उस बल का भी अध्ययन किया जाता है जिसके कारण गति होती है, हाइड्रोडायनेमिक्स कहलाता है।
अब हम जानेंगे कि द्रवीय प्रेस मीन्स हाइड्रोलिक प्रेस क्या है। तो हाइड्रोलिक प्रेस वह मशीन है जिनकी सहायता से कम बल लगाकर अधिक भार उठाया जाता है। इसका उपयोग पंचिंग, स्टील की प्लेट को काटने, मेटल टेस्टिंग तथा बड़े उपकरणों को ऑटो कंट्रोल आदि में उपयोग किया जाता है। जैसा कि चित्र में प्रदर्शित है, हाइड्रोलिक प्रेस पास्कल के नियम पर कार्य करती है। इसका यांत्रिक लाभ होता है उठाया गया भार मीन्स डब्लू और लगाया गया भार मीन्स एफ का अनुपात होता है, या उठाए गए भार का एरिया और लगाए गए भार का एरिया का अनुपात होता है इसका यांत्रिक लाभ। और नेक्स्ट है हाइड्रोलिक जैक क्या है, मीन्स द्रवीय जैक क्या होती है। तो हाइड्रोलिक जैक एक सुबाह मशीन होती है जिसकी कार्यप्रणाली हाइड्रोलिक प्रेस की तरह ही होती है, जिसका प्रयोग जनरली चार पहिए वाहनों जैसे मोटर कार या ट्रक आदि में पहिया बदलने या मरम्मत करने के लिए उसे उठाने में किया जाता है। जैसा कि चित्र में प्रदर्शित है कि हाइड्रोलिक जैक में दाईं ओर एक प्लंजर होता है जिसे एक हैंडल की सहायता से ऊपर नीचे चलाया जाता है। जैक के दूसरी ओर एक रैम होता है जिसके ऊपर उठाए जाने वाली भार को टिकाने के लिए एक प्लेटफार्म मीन्स प्लेट की तरह होता है। रैम का क्षेत्रफल प्लंजर से अधिक होता है। इस टॉपिक का एक पॉइंट है, हाइड्रोलिक जैक में प्रयोग के लिए साधारणतः तेल लिया जाता है, परंतु कभी-कभी आवश्यकता अनुसार पानी भी प्रयोग कर सकते हैं। और हमारा नेक्स्ट टॉपिक है हाइड्रोलिक डोर क्लोजर क्या होते हैं। आजकल हम देखते हैं कि सभी लोग घरों में एक auto close door hydraulic door closer एक ऐसा उपकरण है जो दरवाजे के ऊपरी भाग और उसके फ्रेम पर लगाया जाता है। एक हाइड्रोलिक डोर क्लोजर दरवाजे को स्वतः बंद करने में सहायक करता है। सामान्यतः ये डोर क्लोजर यांत्रिक उपकरण है, यानी मैकेनिकल उपकरण है, जो दरवाजे को एक नियंत्रित तरीके से बंद करता है। वह इसे तेज आवाज़ के साथ बंद होने से भी रोकता है।